से आप किसी एक फ़ाइल को दूसरे फ़ाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हम जो इमेजेस होता है ना, जो हम फ़ोटो मोबाइल में क्लिक करते हैं तो उस फ़ोटो का pdf कैसे बनाना है वो सीखेंगे। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे हमारे पास इमेजेस है। जी ड्राइव में इमेजेस फोल्डर के अंदर ये देखो, हमारे पास ये टोटल एट इमेजेस है। तो उससे पहले ये भी आपको जानना चाहिए कि इमेजेस ना दो फॉर्मेट में होता है। तो ये जो स्टार्टिंग का चारों आपको दिख रहा है ना, ये हमारा एक पीएनजी एक्सटेंशन का इमेजेस है। राइट क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हो। और ये जो लास्ट का चारों दिख रहा है, इसको सेलेक्ट करो और राइट क्लिक करो यहाँ पे, तो इस इमेज का फॉर्मेट jpg है, ठीक है। तो ये दो फॉर्मेट में इमेजेस होता है, आपका जो भी इमेज होगा आप उसी हिसाब से कन्वर्ट करिएगा। तो यहाँ पे इमेजेस को pdf बनाने के लिए आपको ना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करना है ना कुछ करना है, सिंपली अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे सर्च बार में टाइप क्या करना है, हमारे इमेज का फॉर्मेट है JPG, JPG to PDF converter. ये देखो jpg टू pdf कन्वर्टर आ चुका है। यहाँ पे हमने गूगल में सर्च करा, एंटर मार दिया। तो अभी देखिएगा बहुत सारी वेबसाइट का लिंक यहाँ पे आ रहा है, आप किसी में भी जा सकते हैं। मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि इसी से करो, ठीक है। पहले वाले पे जाके चेक करो, अगर इसमें आपने कर पाया तो ठीक है, नहीं कर पाया तो दूसरे वाले में चलो जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इस वेबसाइट को क्लिक करा तो यहाँ पे jpg टू pdf लिखा हुआ आ रहा है, चूज फाइल, यहाँ पे आओ और अपनी फाइल को चूज करो, सेलेक्ट करो, ठीक है। तो ये देखो थोड़ा सा यहाँ पे टेक्निकल इशू आया। अभी फ्रॉम डिवाइस, इसी डिवाइस से इमेज लेना है हमें। तो इमेज है मेरे जी ड्राइव में इमेजेस फोल्डर के अंदर, ये जो चारों इमेज है ना मेरा, ये jpg image है। मैंने आपको दिखाया, सेलेक्ट करके ओपन कर दिया मैंने। तो अभी देखिए गाइस, ये चारों jpg image आप देख लो, यहाँ पे jpg एक्सटेंशन है, ये कन्वर्ट हो रहा है एक pdf में। हो गया कन्वर्ट। अभी यहाँ पे कन्वर्ट पे क्लिक कर दो, ये देखो बन रहा है, ठीक है। थोड़ा सा इसे छोटा करते हैं। तो ये देखो प्रोसेसिंग ऊपर में प्रोसेसिंग बार जा रहा है। जब ये यहाँ तक आ जाएगा तो आपका जो चारों इमेज था वो एक pdf बन जाएगा। तो pdf आपको वहां पे बनाना पड़ सकता है जब आपके टीचर आपको प्रोजेक्ट दे और बोले कि pdf बना के भेज दो, तो आप इस सारे इमेज को तो फोटो क्लिक करके ऐसे नहीं भेज दोगे, pdf बनाना पड़ेगा ना। तो इस तरह से ये देखो pdf बन चुका है, हमारे पास यही इमेज था। अभी इसको डाउनलोड कर लो, जैसे डाउनलोड पे क्लिक करा यहाँ पे देखो डाउनलोड हो गया। चलो अभी दिखाता हूँ ये बन चुका है। मोबाइल में भी ना डाउनलोड्स वाले ऑप्शन में ही जाना, वहीं पे मिलेगा। इस पे राइट क्लिक करो, उसके बाद ओपन विथ, मैं गूगल क्रोम ब्राउज़र में ही ओपन करके दिखा दे रहा हूँ आपको। ये देखो हमारा pdf बन गया। तो ये हो गया हमारा एक काम, हमने jpg image को pdf में आपको कन्वर्ट करके दिखाया, लेकिन मैंने स्टार्टिंग में ही आपको ये बता दिया है कि इमेज ना दो फॉर्मेट में होता है। जैसे ये चारों पीएनजी है तो इसका आप pdf कैसे बनाएंगे, सिंपल फिर से गूगल में जाना है और यहाँ पे आपको सर्च क्या करना है, यहाँ पे अभी आपको हमारे इमेज का फॉर्मेट है अभी पीएनजी टू pdf कन्वर्टर, ठीक है। ये आ गया हमारा, यहाँ पे स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक, ठीक है, PNG to pdf converter search करो, किसी भी एक वेबसाइट में घुस जाओ और उसी तरह से कन्वर्ट कर लो। अभी सेकंड चीज हम आपको वो चीज कन्वर्ट करके दिखाएंगे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो क्या है, तो देखो Ms word file को ना ppt में कैसे कन्वर्ट करें वो देखेंगे। तो यहाँ पे word file फोल्डर के अंदर मेरे पास देखो एक word फाइल है, ठीक है, मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो अभी जैसे मैं ओपन कर रहा हूँ देखो ये Ms word में ओपन हो रहा है क्योंकि ये एक word फाइल है, ठीक है, इसका एक्सटेंशन है डॉट डी ओ सी एक्स, ठीक है। तो अभी इसका pdf कैसे बनाते हैं वो देखो, फिर से गूगल में चलो, आपको जो भी चाहिए जिसमें कन्वर्ट करना है कुछ नहीं, बस यहाँ पे सर्च करो। हम क्या सर्च करेंगे, हमारा word फाइल है WordtoPPT कन्वर्टर, बस इतना ही सर्च करके ना आपको कुछ नहीं, इस लिंक पे आ जाना है। किसी भी वेबसाइट पे जाओ आप, सब एक ही काम करता है, बस करने का तरीका अलग होता है। वेबसाइट खुल गया ये वाला। अभी यहाँ पे सेलेक्ट फाइल, फाइल को आपको सेलेक्ट करना है। तो फाइल हमारा जी ड्राइव में वर्ड फोल्डर के अंदर, यहाँ पे देखो ये word फाइल है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, ये देखो आ गया, ओपन कर दो। ओपन कर दिया हमने। तो यहाँ पे ना कन्वर्ट टू, कन्वर्ट टू में जाओ और यहाँ पे ये देख लो, हमें ppt में बनाना है तो पावर पॉइंट 2007 से 2019 इसी के बीच में सभी का होता होगा, आपका भी वर्जन इसी के बीच में होगा, ठीक है। इतना करने के बाद नीचे आओ, कन्वर्ट बटन पे टिक कर दो। तो अभी ये देखो हो रहा कन्वर्ट। ये जो हमारा word फाइल है ना, ये एक ppt यानी पावर पॉइंट फाइल बन जाएगा। मैं आपको ओपन करके भी दिखाऊंगा। स्टार्टिंग में हमने ओपन करा तो वर्ड में ओपन हुआ था, अभी देखिएगा पावर पॉइंट में ओपन होगा। तो ये कन्वर्ट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो अगर आपको कुछ भी कन्वर्ट करना है ना, बस गूगल में आओ, लिखो, कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये देखो डाउनलोड हो रहा है, ये डाउनलोड हो चुका है। फिर से इसे मिनिमाइज करते हैं, दिस पीसी में चलते हैं और डाउनलोड्स वाले ऑप्शन पे आओ। ये देखो यहाँ पे हमारा word file पावर पॉइंट बन चुका है, ppt फाइल बन चुका है। ये देखो अभी ये पावर पॉइंट में खुल रहा है क्योंकि हमने इसका एक्सटेंशन चेंज कर दिया, ppt फाइल हमने बना दिया सेम चीज का।
तो ठीक है गाइस, मुझे आपको यही बताना था कि कैसे आप किसी भी एक तरह की फ़ाइल को किसी दूसरे तरह की फ़ाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। ना ही कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, ना ही कुछ करना है, बस गूगल में जाना है, करना है। अपने मोबाइल में तो आप और आसानी से कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मोबाइल में तो आप जनरली सारे काम को जानते हैं। पीसी में मैं आपको इसलिए करके दिखाया क्योंकि मुझे वीडियो को रिकॉर्ड भी करना है और मोबाइल में अगर मैं गूगल ओपन करके इस तरह से टाइप करता ना तो वहाँ पे हमारा सारा स्पेस मोबाइल का कीबोर्ड ही ले लेता। इसीलिए मैंने अपने कंप्यूटर में आपको बताया।